नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Pidilite के रिटर्न के बारे में। देखें कि अगर हम इसमें एसआईपी करेंगे तो कितना पैसा बन सकता है लॉन्ग टर्म में, और ये देखें कि लमसम में एक बार जो पचास हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट कर दें तो कितना पैसा बन सकता है दस, बीस, पंद्रह साल में, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म में जो है इसने सी ए जी आर थर्टी परसेंट के आसपास के दिए है, तो हम सी ए जी आर आने वाले टाइम में भी वही लेके चलेंगे कि हमारा जो लास्ट दस सालों का जो average rate of C A G R रहा है उसी के अकॉर्डिंग हम रिटर्न बना करके चलेंगे कि देखें कि आने वाले टाइम में भी वही सेम जो है सी ए जी आर रहता है तो कितना पैसा बन सकता है। मुझे लगता है काफ़ी सॉलिड जो है ये कंपनी है और अच्छा खासा जो है वेल्थ आपको क्रिएट कर सक-, करके दे सकती है कंपनी ये शेयर। और मुझे लगता है लॉन्ग टर्म का पिछले रिकॉर्ड का तो हीरो ये रही है कंपनी, आने वाले टाइम का भी जो है ये कंपनी जो है हीरो ही रहने वाले, ये शेयर जो है हीरो रहने वाले हमेशा के लिए, ठीक है। इसका बात करें तो कंपटीटर की, कंपटीटर में जो है छोटी कंपनियां, कुछ स्मॉल कैप कंपनियां जो कि कुछ खास मायने नहीं रखती, क्योंकि इसकी जो है एडवर्टाइजमेंट मानिए या प्रोडक्ट जो मानिए, इस कंपनी का खुद का जो प्रोडक्ट है वो फेविकोल। हम किसी शॉप में जाएंगे तो एडेसिव नहीं बोलेंगे इसको, सीधा फेविकोल नाम से ही मानेंगे। और तो और फेविकोल जो है Pidilite का एक प्रोडक्ट है जो कि मतलब कि जिसको बोलते हैं फेविकोल, जो कि एक एडेसिव है, ठीक है। तो मुझे लगता है नाम ही इसका जो है चमकता है मार्केट में, तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त रिटर्न यहाँ से बना सकता है। जैसा कि आपको पता है कि पिछले रिकॉर्ड जो है इसके रहे हैं ज़बरदस्त रहे हैं, और आने वाले टाइम में जो है लॉन्ग टर्म में भी अच्छे खासे रिटर्न बना करके देगी ये कंपनी। चलिए लेकर के चलता हूँ कंपनी की तरफ, उसके बाद देखें कि कैसे जो है रिटर्न बना सकती है लॉन्ग टर्म में। तो Pidilite जो है चौबीस सौ रुपये के आसपास का जो है शेयर प्राइस है इसका, और इसने जो रिटर्न दिए हैं, रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब कि एक शेयर के ऊपर रिटर्न दिए हैं पिछला कुछ रिकॉर्ड तो बाईस परसेंट का रहा है, ठीक है। और इसी के साथ यदि बात करें कंपनी के पॉजिटिव पॉइंट की, कंपनी जो है डेप्थ भरी कंपनी है। और इसी के साथ रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट देख लेते हैं कि पिछला रिकॉर्ड क्या रहा है। तो 2018 से 2021 के रिजल्ट देखते हैं, फिर उसके बाद सीधा जो है कैलकुलेटर की तरफ लेकर के चलूँगा, उसमें देखेंगे कि कितना जो है रिटर्न बना करके दे सकती है कंपनी। तो आप देखिएगा कि सेल्स जो इसकी हुई है 2018 में 6000 करोड़ की हुई है, ठीक है। उसके बाद जो है 2019 में 7000 करोड़ की, उसके बाद बहत्तर सौ लगभग तिहत्तर सौ करोड़ की आसपास की सेल, फिर लगभग तिहत्तर सौ करोड़, मतलब कि इसकी सेल लगभग जो है बढ़ती हुई मिलेगी, ठीक है। उसके बाद आप रिकॉर्ड देखिएगा कि 2018 का जो नेट प्रॉफिट हुआ नौ सौ बासठ करोड़ का, फिर 925 करोड़ का, फिर ग्यारह सौ सोलह करोड़ का, फिर ग्यारह सौ इकतीस करोड़ का। लगभग नेट प्रॉफिट भी बढ़ रहे हैं और सेल भी लगभग बढ़ रही है, तो वो अच्छा रिकॉर्ड है इस कंपनी का। यदि कंपाउंडिंग की बात करें तो कंपाउंडिंग में चलते हैं, सी देख लेते हैं। तो इस कंपनी का जो सी रहा है लॉन्ग टर्म का वो रहा तीस परसेंट का। पिछला जो रिकॉर्ड है पाँच साल का वो सत्ताईस परसेंट का, तीन साल का पच्चीस परसेंट का और एक साल का जो है पैंतीस परसेंट का कंपाउंडिंग है। मतलब कि तीस परसेंट के आसपास के जो है ये सी ए जी आर आराम से निकाल सकती है कंपनी लॉन्ग टर्म में आने वाले टाइम में भी। तो हम मान के चलेंगे कि तीस परसेंट की जो है ये कंपनी कंपाउंडिंग करे पैसे को, अपनी वेल्थ को, तो देखते हैं कि कितना पैसा ये कंपनी बना सकती है। तो कंपनी की जो है एस I P calculator की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ, ठीक है। हम इसमें मान के चलेंगे कि सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये की हर महीने की इन्वेस्टमेंट करेंगे आने वाले पाँच, दस, पंद्रह और बीस साल तक। देखते हैं कि कितना पैसा ये कंपनी बना करके दे सकती है हमें। तो पाँच हज़ार की इन्वेस्टमेंट मैंने कर दी है और रिटर्न की बात करें तो तीस परसेंट के रिटर्न रिटर्न अज्यूम करते हैं हम, ठीक है। पाँच साल तक जो है अगर हम एस I P continue करते हैं, पाँच पाँच हज़ार रुपये हर महीने लगाते हैं, तो देखते हैं कि कितना पैसा हमारा बन सकता है पाँच सालों के बाद। तो अगर आप जो है पाँच साल तक पाँच पाँच हज़ार रुपये हर महीने लगा देते हो तो आपके पास जो है सात लाख रुपये बन जाएंगे सिर्फ और सिर्फ पाँच साल में, ठीक है। इसी के साथ यदि बात करें और भी लंबे टाइम तक तो देखते हैं कि दस साल में कितना पैसा बन सकता है, उसके अकॉर्डिंग ही देखेंगे पंद्रह साल बाद। तो दस साल में आप देखिएगा तो दस साल में सिर्फ सिर्फ और सिर्फ दस साल में वो तीस परसेंट का जो रिकॉर्ड कंपाउंडिंग है पिछला, उसी के अकॉर्डिंग जो है आपके जो पैसे हैं वो जो है दस साल बाद सैंतीस लाख रुपए बन सकते हैं, ठीक है, जो कि ज़बरदस्त हो जाते हैं दोस्तों। पाँच पाँच लाख लाख पाँच पाँच हज़ार रुपये जो आप एस I P करोगे वो टोटल जो है छः लाख रुपये हो जाएंगे और छः लाख जो है सैंतीस लाख रुपये बना करके देते हैं, तो मतलब कि अच्छे खासे रिटर्न हो जाते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि पंद्रह साल तक अगर हम इसमें जो है इन्वेस्टेड रहें तो कितना पैसा बन सकता है पाँच पाँच हज़ार की एस I P से। तो आप जो है एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए बना लोगे सिर्फ और सिर्फ पंद्रह साल में, अगर आप जो है इन्वेस्ट कर देते हो पाँच पाँच हज़ार रुपये की एस I P, जो कि नौ लाख की हो जाती है टोटल पंद्रह साल में। और आपको जो ये पैसे हैं पाँच पाँच हज़ार रुपये पंद्रह सालों में देने होंगे हर महीने, उसी के अकॉर्डिंग आपका रिटर्न जो आएगा वो एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए का आएगा, ठीक है। तो ज़बरदस्त जो है ये स्टॉक है, मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा जो है आराम से रिटर्न तीस परसेंट का ये कंपनी बना करके दे सकते हैं। और सिर्फ पंद्रह सालों में आपके पास जो है एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए होंगे अगर आप पाँच हज़ार रुपये की मंथली एस I P इसमें जो है कंटिन्यू कर देते हो तो, ठीक है। तो रिस्की स्टॉक ही ज़रूरी नहीं होता कि वो हाई रिटर्न दे, वो आपके पैसे को डुबो भी सकता है और जो है और कुछ फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर होते हैं वो आपकी जो है वेल्थ को अच्छी खासी जो है बना करके दे सकता है। अब देख लेते हैं अगर जो है हम इसको जो है बीस साल तक होल्ड करें तो कितना पैसा बन सकता है इस शेयर से। तो सिर्फ बीस सालों बाद जो है आपके पास सात करोड़ छियासठ लाख रुपए होंगे, जो कि बारह लाख रुपए से जो है सात करोड़ छियासठ लाख रुपए बन जाएंगे। और बात करें तो पाँच पाँच हज़ार की इंस्टॉलमेंट जो कि आप मंथली जो है एस I P करोगे इस शेयर में, उससे जो है आपके पैसे बनेंगे सात करोड़ छियासठ लाख रुपए। अब मैं लेकर के चलता हूँ, सिर्फ लंपसम एक बार डाल के पैसे छोड़ दें, भूल जाएं इस शेयर के अंदर, तो कितना पैसा ये कंपनी बना सकती है तीस परसेंट की जो है सी ए जी आर से। तो इसमें इन्वेस्टमेंट अमाउंट में मैं डाल देता हूँ पचास हज़ार रुपये, मान के चलेंगे कि पचास हज़ार रुपये जो इन्वेस्ट कर देते हैं। और रिटर्न की बात करें तो जो तीस साल का रिटर्न रहा है पिछला रिकॉर्ड, वही मान के चलेंगे और दस साल तक होल्ड करके देखते हैं कि कितना पैसा हमारा दस साल बाद जो है बन सकता है।
तो सिर्फ और सिर्फ पचास हज़ार की इन्वेस्टमेंट कर देनी है एक बार, और ये जो पचास हज़ार की इन्वेस्टमेंट रहेगी ये कन्वर्ट हो जाएगी लगभग लगभग सात लाख रुपए के अंदर दस साल में, ठीक है। और भी यदि हम लंबा खींचे पचास हज़ार की जो इन्वेस्टेड इन्वेस्टेड वैल्यू है उसको पंद्रह साल तक होल्ड करके रखें इसी शेयर में तो कितना पैसा बनेगा वो भी देख लेते हैं। तो सिर्फ पंद्रह सालों के बाद आपके पास जो है पच्चीस लाख रुपए होंगे, जो कि पचास हज़ार की इन्वेस्टेड वैल्यू से होंगे, ठीक है। जो कि आपको सिर्फ करना ही है कि पचास हज़ार रुपये एक बार इन्वेस्ट करके छोड़ देना है और आपको जो है पंद्रह सालों के बाद आपके पैसे बनेंगे पच्चीस लाख रुपए बन जाएंगे। अब देख लेते हैं कि और भी लंबे टाइम तक कि बीस साल तक अगर हम इसमें होल्ड रहें तो कितना पैसा जो है हमारा बन सकता है। तो बीस साल की बात करें तो बीस साल बाद जो है आपके पास लगभग एक करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट आ जाएगी। और इन्वेस्ट की बात करें तो पचास हज़ार रुपये ही जो है लमसम एक बार डालना है और बीस साल के बाद जो है एक करोड़ के आसपास जो है आप वेल्थ क्रिएट कर सकते हो इस शेयर से, Pidilite से। और कंपाउंडिंग जो है आपको पता ही है, स्टार्टिंग के सालों में स्लो ग्रो होती है, लास्ट में जो है ज़बरदस्त जो है लास्ट के सालों में कंपाउंडिंग ग्रोथ होती है। तो आप इसके साथ जाइए और लॉन्ग टर्म में जो है अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है Pidilite. वीडियो आपको कैसा लगा बताइएगा ज़रूर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.